और आप देख रहे हैं JavaScript प्रोग्रामिंग सीरीज। और पिछले सेशन में हमने बात की थी अरे के बारे में, आज हम बात करेंगे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में। तो बेसिकली जो JavaScript है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो इसमें हम class function sorry class object और इनहेरिटेंस, ये सारी चीज़ें हम यूज़ करते हैं। तो बेसिकली हम देखेंगे यहाँ पर कि हम क्लास एंड ऑब्जेक्ट का हमारे इसमें क्या यूज़ होता है या इसका इम्प्लीमेंटेशन हम क्यों करें। तो आ, सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर सपोज़ मेरे पास कुछ वेरिएबल है, सपोज़ यहाँ पर मैं किसी एम्प्लॉय का डेटा है, तो यहाँ पर मैं लेता हूँ ID equals to one zero one, then variable name, name equals to हम लेते हैं राम, एंड थर्ड हम लेते हैं variable salary equals to twelve thousand. Then हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट करते हैं जो कि इस इसको व्यू करेगा, मीन्स कौन सा एम्प्लॉय। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक फंक्शन क्रिएट करेंगे और उस फंक्शन का हम क्या नाम देंगे, शो फंक्शन है, और मैं इसमें लिखता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और इसमें हम राइट और इसमें हम लिखते हैं राम एम्प्लॉय। तो ये हमने क्या किया, हमारे पास एक एम्प्लॉय था उस, और मैं क्या कर लेता हूँ यहाँ पर इसको शो करवा लेता हूँ। तो ये सिंपली हमने क्या किया, इस फंक्शन को कॉल करवा दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राम एम्प्लॉय हमारा प्रिंट हो चुका। अब सपोज़ यहाँ पर हमारा एक सिंगल एम्प्लॉय है। अब अगर किसी कंपनी की बात करें तो उसमें हमारे पास मल्टीपल एम्प्लॉय है। तो आ, अब हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हमें सारे एम्प्लॉय का डेटा शो व्यू करवाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें, ये सारी प्रोसेस हर बार लिखनी पड़ेगी। मीन दूसरे एम्प्लॉय के लिए दूसरा लिखना पड़ेगा, देन यहाँ पर आईडी चेंज करनी पड़ेगी, नेम चेंज करनी पड़ेगा, सैलरी एंड फंक्शन। तो इस तरह ये अगर जितने नंबर ऑफ एम्प्लॉय होंगे हमें उतनी बार ये लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट आता है वो ऑब्जेक्ट का, कि मीन्स जो ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट है वो एक एम्प्लॉय का डेटा सेव कर रखेगा, दूसरा ऑब्जेक्ट है वो दूसरे एम्प्लॉय का डेटा सेव रखेगा, तीसरा ऑब्जेक्ट है वो तीसरे एम्प्लॉय का डेटा। तो हर एक ऑब्जेक्ट के पास क्या होगा, एक ID, name, salary and function होगा। तो यहाँ पर हम क्रिएट करते हैं क्लास एंड ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर बेसिकली हम क्या करेंगे, जब भी हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तो यहाँ पर हम एक वेरिएबल लेंगे, वेरिएबल, और यहाँ पर मैं एक एम्प्लॉय नाम का एक वेरिएबल लेता हूँ और तो यहाँ पर हमारा क्या है, ये एम्प्लॉय क्या है, ऑब्जेक्ट है। देन हम क्या करेंगे, मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हमें क्या लिखना है, इक्वल्स टू की जगह क्या लिखना है, कॉलन लिखना है। देन मैं यहाँ पर सेमी कॉलम लगा देता हूँ। सिमिलरली यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर नेम एंड यहाँ पर हम लगाते हैं कॉलन। देन सिमिलरली हम यहाँ पर लेते हैं सैलरी, देन कॉलन। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, फंक्शन क्रिएट करेंगे। तो फंक्शन के लिए हम सिंपली क्या करना है, हमको फंक्शन का नेम, ये हमने इस फंक्शन का नेम दे दिया, देन कॉलन, देन यहाँ पर इसके आगे लिखना है फंक्शन। तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये फंक्शन है। देन क्या करना है, इस फंक्शन के अंदर हम क्या लिखते हैं, बॉडी। तो इस तरह हमने क्या किया है, क्लास क्रिएट की और उसके अंदर हमने वेरिएबल, हमारी क्लास के वेरिएबल और फंक्शन डिफाइन किए। तो जब भी हम क्लास के अंदर फंक्शन को डिफाइन करते हैं हम उसे बोलते हैं मेथड। तो यहाँ पर हमारे जो क्लास है इसके अंदर तीन वेरिएबल है और एक मेथड है। अब हम क्या करते हैं, डेटा को एक्सेस करते हैं। तो सबसे पहले हम एक्सेस करेंगे आईडी को। तो आईडी को एक्सेस करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सिंपली यहाँ पर लिखना पड़ेगा ऑब्जेक्ट नेम डॉट आईडी, और मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसको करता हूँ बी आर। तो यहाँ पर आप देखेंगे, ओके, एम्प्लॉय डॉट यहाँ पर हम लिखते हैं आईडी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा आईडी प्रिंट हो चुका है। देन अगर हमें नेम प्रिंट करवाना है या हम नेम भी प्रिंट करवा लेते हैं तो यहाँ पर हम लेंगे नेम, देन नेक्स्ट हम प्रिंट करवाएंगे सैलरी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आईडी नेम। और अगर इस फंक्शन को कॉल करना है तो सिंपली इस फंक्शन को हम आ, इस तरह यहाँ पर कॉल कर सकते हैं, डॉट शो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राम एम्प्लॉय अनडिफाइंड, ये शायद क्योंकि मिल रहा है Ram employee employee dot show. तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं, किसी या फिर हम इसको इस तरह भी कॉल कर सकते हैं। आ, मैं इसको कट कर लेता हूँ।
तो इस तरह भी हम क्या कर सकते हैं, इसको कॉल कर सकते हैं। तो ये था हमारा क्लास एंड ऑब्जेक्ट। और अगर हमें अब दूसरा ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है तो हम क्या करेंगे, एक दूसरा ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। तो ये था हमारा क्लास एंड ऑब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video.